अस्सलामुअलैकुम, welcome to Student Tube। आज के इस lecture में हम I.COM Part 1 Business Math book है Shahid Jamal की, चैप्टर है ratio proportion and percentage, exercise है 2। तो चलें फिर क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर है 2.27, if P is to Q is equal to five is to two, यानी कि five ratio two, find the value of P minus two Q और P plus Q। बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, सेम पिछला वाला मेथड जो कि हमारे पिछले क्वेश्चन का था वही यहाँ पर यूज़ करेंगे। सबसे पहले हम देखें तो P upon Q को हम लिख सकते हैं इस तरह से, फाइव अपॉन टू को भी, ठीक है। अब यहाँ पर P को हम एक तरफ ले लेंगे और फाइव अपॉन टू के साथ Q चला जाएगा, क्योंकि यहाँ पर डिवाइड हो रहा है तो वहाँ जाकर मल्टीप्लाई होगा, ठीक है। अब यहाँ पर हम इस वैल्यू को लेंगे जो कि है P minus two Q upon P plus Q, ठीक है। अब जहाँ जहाँ P है वहाँ पर ये वैल्यू आएगी, तो पहले P है तो फाइव अपॉन टू क्यू आ गया माइनस टू क्यू, ठीक है। फिर नीचे भी P है तो five upon two Q plus Q आ गया, ठीक है। अब यहाँ पर Q को हमने ले लेना है कॉमन, तो जब हम Q को कॉमन लेंगे तो अंदर आ जाएगा फाइव अपॉन टू। अब यहाँ पर माइनस टू आ जाएगा, Q बाहर है तो अंदर नहीं आएगा। इसी तरह से नीचे भी Q को कॉमन लेंगे तो नीचे भी आ जाएगा five upon two plus Q नहीं आएगा, वन आ जाएगा Q की जगह, क्योंकि बाहर Q आ गया, ठीक है। अब यहाँ पर Q Q से कैंसिल हो जाएगा तो यहाँ पर बचेगा five upon two minus two, इसका लेंगे हम एलसीएम, इसके नीचे कुछ नहीं है तो वन है, इसके नीचे कुछ नहीं है तो वन है, ठीक है। तो यहाँ पर हम एलसीएम लेंगे तो नीचे आ गया टू, एक आ गया टू टू ज़ा फोर माइनस और फाइव वन ज़ा फाइव, तो यहाँ पर आ गया वन अपॉन टू। और दूसरा लेंगे तो नीचे एक में वन है एक में टू है तो टू आ गया, यहाँ पर टू वन ज़ा टू प्लस फाइव वन ज़ा फाइव, तो पाँच और दो हो गए सात अपॉन सेवन अपॉन टू, ठीक है। तो यहाँ पर एक वैल्यू आ गई वन अपॉन टू, दूसरी वैल्यू आ गई सेवन अपॉन टू, ठीक है। तो यहाँ पर टू टू है वो कैंसिल हो जाएगा तो आ जाएगा वन अपॉन सेवन, ठीक है। इसे हम वन इज टू सेवन भी लिख सकते हैं। अब अगला सवाल कर लेते हैं 2.28, वो भी सेम इसी तरह से है। तो यहाँ पर भी हमने सेम x अपॉन वाई करना है is equal to two upon three करना है। फिर हम x को एक तरफ लिखेंगे, इसके बाद यहाँ पर टू अपॉन थ्री के साथ y आ गया, तो इसके बाद हम अभी जो हमारी इक्वेशन है वो उतार लेंगे। Two x plus three y is equal to x की जगह पर हमने ये वैल्यू लिखनी है ना, तो फाइव एक्स की जगह आ गया two upon three y minus y upon अब टू, फिर two upon three y plus three y, ठीक है। अब यहाँ पर फाइव टू ज़ा ten upon three y minus y और टू टू ज़ा four upon three y minus sorry plus three y, ठीक है।
अब यहाँ पर हमने y को कॉमन लेना है तो अंदर आ जाएगा ten upon three minus one upon y, फिर four upon three plus three, y नहीं आएगा क्योंकि y, y हमने बाहर कॉमन लिया है ना, ठीक है। तो अब यहाँ पर कुछ नहीं है तो वन है, यहाँ पर भी कुछ नहीं है तो वन है, ये मैंने समझाने के लिए वन लगाया है, अगेन बता रही हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर नीचे थ्री आ गया, अब थ्री वन ज़ा थ्री माइनस टेन वन ज़ा टेन, तो ये हो गए दस में से तीन गए सेवन अपॉन थ्री। अब नीचे वाले का लेंगे तो थ्री आ गया नीचे, थ्री थ्री ज़ा नाइन हो गया, प्लस फोर आ गया, फोर वन ज़ा फोर पे, ठीक है। फिर इज़ इक्वल टू, अब नौ और चार को जमा करेंगे तो हो जाएंगे थर्टीन अपॉन थ्री, तो वाई वाई से कैंसिल हो गया, तो यहाँ पर क्या बचा, ऊपर seven upon three upon thirteen upon three, तो थ्री थ्री से कैंसिल तो आ गया सेवन अपॉन थर्टीन, जिसे हम चाहें तो लिख सकते हैं seven is to thirteen answer. तो ये था आज का क्वेश्चन, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे समझ आ गया होगा। मज़ीद क्वेश्चंस के लिए चैनल को करें Subscribe और साथ ही अपने classmates एंड फ्रेंड्स से शेयर भी ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।